अगर आप भी अपने अनचाहे बालों से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और पाना चाहते हैं जल्द से जल्द इससे छुटकारा, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं दोस्तों। आज की जो रेमेडी है ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होने वाली है। अक्सर लोग पार्लर में जाके अनचाहे बालों से छुटकारा पाने के लिए बहुत सारी चीज़ें कराते हैं, जैसे थ्रेडिंग कराते हैं, वैक्सिंग कराते हैं, फिर भी उसके बावजूद जो है उनके बाल काफ़ी ज़्यादा मोटे आने लगते हैं और तो और बहुत ज़्यादा दर्द भी होने लगता है। तो आज की जो रेमेडी दोस्तों, उसमें ना आपको कोई दर्द होने वाला है, ना आपका कोई पैसा खर्च होने वाला है, पार्लर जाने की भी आपको ज़रूरत नहीं है, घर बैठे ही आप आराम से अनचाहे बालों से छुटकारा पा सकते हैं। तो ये ज़बरदस्त रेमेडी है दोस्तों केवल आपके लिए। यकीन मानिए इतना ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा, आप देखकर खुश हो जाएंगे, आप कहेंगे ये हमें पहले क्यों क्यों नहीं आपने बताई। चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे इस चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको बाहर से कोई भी चीज़ खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आपको घर बैठे घर पर ही आपके आराम से ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो अनचाहे बालों को हटाने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ गुड़ और नींबू का, क्योंकि दोनों ही चीज़ें अनचाहे बालों को हटाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। सबसे पहले तो आप गुड़ को ले लीजिए, गुड़ को ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लीजिए या फिर आप कूट के इसको बारीक पाउडर भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा ही रेमेडी आपको बना के बता रही हूँ दोस्तों, थोड़ी क्वांटिटी में। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है उस हिसाब से आप गुड़ को लीजिएगा। मैं यहाँ पे करीब एक चम्मच गुड़ का इस्तेमाल करने वाली हूँ। अगर ये रेमेडी बच भी जाती है तो आप इसको फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपको नेक्स्ट टाइम लगाना हो तो आप इसको गर्म करके फिर लगा सकते हैं। पार्लर में जब हम जाते हैं वैक्सिंग थ्रेडिंग कराने के लिए तो बहुत सारे हमारे पैसे खर्च होते हैं, साथ ही समय भी ख़राब होता है। यकीन मानिए दोस्तों, इस रेमेडी को करने के बाद ना, यूज़ करने के बाद, बना के देखने के बाद आप कभी भी दोबारा पार्लर जाना नहीं चाहेंगे। तो यहाँ पे एक चम्मच मैंने ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है गुड़ को। तो एक पैन ले लिया मैंने जिसमें इस रेमेडी को मैं बनाने जा रही हूँ और आपको नींबू की कुछ नींबू के रस की कुछ बूंदें आपको यहाँ पर लगने वाली है। ध्यान रखिए ज़्यादा नींबू का रस नहीं, केवल चार से पाँच बूंदें ही आपको नींबू की रस की इसमें मिलानी है। अगली जो चीज़ हमको यहाँ पर लेनी है वो है हनी, यानी कि शहद। जितना गुड़, एक चम्मच गुड़ है तो एक चम्मच यहाँ पर आपको हनी लेना है। अगर आपने दो चम्मच गुड़ लिया है तो दो चम्मच आपको हनी लगेगा। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब लो फ्लेम पे आपको इसको पकाना है। ध्यान रखिए गुड़ को इस तरीके से ना रख के छोड़ना नहीं है, आपको चलाते हुए आपको इसको पकाना है, वरना गुड़ चिपक जाएगा। जब तक आपको इसको पकाना है, जब तक दोस्तों इसकी गुड़ की जो खुशबू है वो आने नहीं लगती है और जब तक इसमें बबल्स उठना ना शुरू हो जाए। ये रेमेडी इतनी ज़्यादा पावरफुल होने वाली है दोस्तों, आप देखकर हैरान हो जाएंगे। अनचाहे बालों से जितने भी लोग परेशान हैं, घर पर ही छुटकारा आप पा सकते हैं और एक ही बार में सारे के सारे बाल आपके अनचाहे जो भी हैं निकल जाएंगे दोस्तों। और जब हम बार बार पार्लर जाके ये जो बाल है वो निकालते हैं दोस्तों, तो थ्रेडिंग वैक्सिंग की वजह से हमें बहुत ज़्यादा पेन भी होने लगता है। तो आप ना इस तरीके से होम रेमेडी का इस्तेमाल करके अनचाहे बालों से आराम से घर बैठे बैठे छुटकारा पा सकते हैं। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें ना बबल्स आना शुरू हो गए हैं। ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा आपको, दो से तीन मिनट में ही ये जो रेमेडी है बढ़िया से बन के तैयार हो जाएगी। अगर इस ये रेमेडी जो बच जाए, आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। दोबारा से अगर आप बनाना चाहें तो दोबारा से फटाक से बना के आप इसको लगा सकते हैं। ये देखिए किस तरीके से बबल्स आ रहे हैं और बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। गैस को बंद कर देते हैं, रेमेडी हमारी बन करके हो गई है बिल्कुल तैयार। देखकर आपको बिल्कुल वैसे लगेगा कि वैक्स बन के तैयार हो गई है। अब इसको थोड़ा देर हम ठंडा होने देंगे। देखिए ठंडा हो चुका है और आप अब आप देख सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल वैक्स ही लग रही है और काम भी बिल्कुल ये वैसे ही करती है। एकदम गरम गरम भी इसका इस्तेमाल आपको नहीं करना है, एकदम ठंडा करके भी नहीं करना है, हल्का गरम रहे ना उस वक्त आपको इसका इस्तेमाल करना है। और आपने देख ही लिया इसको तैयार करना भी कितना सिंपल सा है। मेरे हाथ पे यहाँ पर थोड़े थोड़े से बाल आपको नज़र आ रहे होंगे, तो मैं इसी को आपको निकाल के बताऊँगी। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से ना मैं आपको लगा के बताऊंगी और इंस्टेंट आपको मैं खुद लाइव रिज़ल्ट बता रही हूँ कि किस तरीके से आप घर बैठे आसानी से अनचाहे बालों से छुटकारा पा सकते हैं। इनफैक्ट इसको लगाने के बाद ना आपको खुद महसूस होगा कि आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है, आपकी स्किन बिल्कुल बेबी सॉफ्ट आपको लगने लगेगी। और तो और जहाँ पर टैनिंग है वो टैनिंग भी आपकी बहुत अच्छे से रिमूव हो जाएगी। मैंने ले लिया यहाँ पर एक कपड़ा, तो कोई भी कपड़ा आप ले लीजिए या फिर अगर आपके पास वैक्सिंग की स्ट्रिप है ना तो स्ट्रिप भी आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे कॉटन का कपड़ा लिया है, सबके पास तो वैक्सिंग स्ट्रिप नहीं होती, तो इस तरीके से भी कपड़े की मदद से भी आप अनचाहे बालों को निकाल सकते हैं। देखिए इस तरीके से स्ट्रिप का ही ये कपड़ा काम करता है। और कपड़े में आपको लाइव रिजल्ट बता रही हूँ। देखिए छोटे छोटे से बाल आपको नज़र आ रहे होंगे। एक ही बार में झट एक ही झटके में आपके बाल जो है वो रिमूव हो गए। इस तरीके से अगर आप यूज़ कर लेते हैं ना इसको दोस्तों, तो दोबारा से जो बाल हैं आपके जल्दी आने नहीं आएंगे नहीं। और जो पंद्रह बीस दिन में आप निकालते थे ना बालों को, उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो दो दो महीने तक बाल नहीं आएंगे, उतनी कम हो जाएगी। दूसरे हाथ में भी जो बाल है उस उसको भी मैं आपको अभी निकाल के बताती हूँ। इसी तरीके से आप अपने हाथों के बाल, पैरों के बाल, अनचाहे अंडर आर्म्स के बाल सभी निकाल सकते हैं।
तो जहाँ पर से बाल आ रहे हैं ना वहाँ पर आपको उस डायरेक्शन में लगाना है और जहाँ पर हेयर ग्रोथ हो रही है उसके अपोजिट डायरेक्शन से आपको उसको खींचते हुए निकालना है। देखिए कपड़ा वही मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ और बस इसको प्रेस कीजिए और इसको खींच के आप निकाल दीजिए। और यहाँ पे बिल्कुल भी आपको पेन नहीं होता है, क्योंकि ये जो रेमेडी है दोस्तों होममेड है और बालों की जड़ों में जाके ये काम करती है, जिससे कि इनको निकालना बहुत आसान हो जाता है। और इस कपड़े के ऊपर आप देख सकते हैं बिल्कुल छोटे-छोटे से बाल आपको नज़र आ रहे होंगे। अब होने के बाद आप गीले कपड़े से इसको पोंछ दीजिए। कभी-कभार क्या होता है ना, जब हम इसको करते हैं तो किसी किसी की स्किन इतनी ज़्यादा सेंसिटिव होती है कि रैशेस आ जाते हैं, तो ऐसे में आप क्या कीजिए, फिटकरी का छोटा सा टुकड़ा लीजिए, गीला करके आप जहाँ पर आपने वैक्सिंग की है ना वहाँ पर आप इसको लगाइए। इससे ना ना आपकी स्किन रेड होगी, ना आपको रैशेस होंगे। तो ये जो होममेड रेमेडी है दोस्तों, फटाफट से आपके अनचाहे बालों से आपको छुटकारा दिलाती है। है ना बहुत ही कमाल की वीडियो दोस्तों, आप भी इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिए, रेमेडी आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो यदि आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो हमेशा की तरह एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों में रिश्तेदारों में शेयर कीजिए ताकि आपके जरिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।